नमस्कार दोस्तों, welcome to MM academy. मैं हूं शशांक लखेरा और हम जूम इन कर रहे हैं Australia की तरफ। ना Australia एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंट्री है, आपको पता है। आज के समय Australia और चाइना के रिलेशन बहुत ज़्यादा ही ख़राब हो चुके हैं और काफ़ी चीज़ों को लेके Australia और चाइना के बीच में हमको डिस्प्यूट देखने को मिल रहा है। और रिसेंटली Australia में एक बहुत ही बड़ा इवेंट हमको देखने को मिला है। अमेरिका ने अपने Patriot मिसाइल को पहली बार TEST किया है Australia में। अब आप यहाँ पे बोले कि बहुत सारे मिसाइल से रोड TEST होते रहते हैं, इसमें कौन सी नई बात। इंपॉर्टेंट बात यह है कि अमेरिका ने पहली बार Australia में इस मिसाइल को TEST किया है। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट Exercise कंडक्ट करी गई है जिसमें बहुत सारे देश यहाँ पे हैं। इसके अलावा बहुत सारे जो सोल्जर्स हैं वो भी इस Exercise में पार्ट ले रहे हैं। और इसी Exercise में अमेरिका ने अपने बहुत ही इंपॉर्टेंट Patriot Missile System को जो है यहाँ पे TEST किया हुआ है। तो आज के समय अमेरिका Australia पे इतना ज़्यादा मेहरबान क्यों है? अमेरिका क्यों अपने डिफेंस सिस्टम को यहाँ पे Australia में TEST कर रहा है? देखो, आज के समय चाइना और Australia के बीच की जो रिलेशन है वो बहुत ज़्यादा ख़राब है। ये रिलेशन इतने ख़राब है कि कोरोना वायरस को लेके देखो सभी देश जो हैं वो ये मानते हैं कि ये जो वायरस है ये चाइना की लैब से ही शुरू हुआ है और ये काफ़ी हद तक सही भी है। और इसको लेके Australia ने बहुत सारे सवाल पूछे चाइना से, जिससे आज के समय चाइना जो है बहुत ज़्यादा नाराज़ है। और यही नहीं, चाइना की सरकार ने अपने लोगों को यहाँ पे ये बोला कि आप Australia नहीं जाओगे, और इसका एक अच्छा खासा इम्पैक्ट हमको Australia और चाइना के बीच का जो ट्रेड है उसमें भी देखने को मिल रहा है। चाइना बहुत सारी चीज़ें जो है Australia से यहाँ पे इंपोर्ट करता है और इस पे चाइना ने लगा दिया है बैन। और हाल ही में चाइना का जो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है जिसे हम बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव कहते हैं, उससे भी बैक ऑफ कर लिया है Australia ने। सो बेसिकली आज के समय Australia और चाइना के जो रिलेशन है वो बहुत ज़्यादा खराब है। और रिसेंटली एक बहुत बड़ी Exercise पैसिफिक ओशन में कंडक्ट करी गई है जिसमें अमेरिका है, Australia है, इसके अलावा बहुत सारे देश हैं, इवन इंडिया को भी जो है यहाँ पे इन्विटेशन मिला है। और देखो सिंपली जो साउथ चाइना सी में जितने भी देश है, चाहे वो ताइवान हो चाहे वो फिलीपींस हो, इसके अलावा अगर आप पैसिफिक ओशन में आओगे तो आपको जो है यहाँ पे Australia देखने को मिलेगा। ये सब देश चाइना से बहुत ज़्यादा परेशान है। चाइना कभी भी अपने एयरक्राफ्ट जो है कहीं भी भेज देता है। हाल ही में मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने आपको ये बता दिया था कि, कि चाइना के जो एयरक्राफ्ट है वो मलेशिया की मैरीटाइम बॉर्डर तक पहुंच गए थे। अपनी Patriot मिसाइल को Australia में TEST किया है पहली बार, और इसके रिगार्डिंग आपको आर्टिकल भी देखने को मिलेगा। यह आर्टिकल नवभारत टाइम्स का है। चीन के हमले का खतरा, अमेरिका ने Australia में पहली बार दागी Patriot मिसाइल। तो आज के समय बिल्कुल यहाँ पे कंसर्न है कि चाइना कभी भी अटैक कर सकता है। और देखो काफी हद तक ये सही भी है, क्योंकि जिस तरीके से चाइना अपनी डोमिनेंस यहाँ पे दिखाता है, बिल्कुल कभी भी जो है चाइना यहाँ पे अटैक कर सकता है किसी भी देश पे। तो क्या है ये Patriot Missile System, किस तरीके से यहाँ पे वर्क करता है, कितने देश इसको यहाँ पे यूज़ करते हैं। इसके अलावा कौन सी एक्सरसाइज है जो यहाँ पे कंडक्ट करी जा रही है जिसमें इस मिसाइल को TEST किया गया है, सब कुछ हम देखेंगे इस वीडियो में। उसके पहले just go to Google Play Store, download MM Academy app. आपको क्या करना है, एमएम अकेडमी ऐप को डाउनलोड करना है, फिर आपको यहाँ पे साइन अप करना है। आप दो लेक्चर देख सकते हो जो डेमो लेक्चर होंगे। फिर आपको प्रोफाइल में जाना है, प्लान को परचेज करना है, कोर्सेज को एंजॉय करना है। एक ही सब्सक्रिप्शन में आप सभी कोर्स अवेल कर पाओगे और आप यहाँ पे पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हो। ना देखो, जिस तरीके से चाइना यहाँ पे Australia को धमकी दे रहा है, अमेरिका ने अपनी Patriot Missile System को जो है डिप्लॉय कर दिया है Australia में, मतलब यहाँ पे उसको TEST किया है पहली बार। और ये सब हुआ है एक एक्सरसाइज के दौरान। रिसेंटली एक एक्सरसाइज जिसका नाम है Talisman Sabre 21 एक्सरसाइज को जो है यहाँ पे कंडक्ट किया गया था, जिसमें अमेरिका, Australia, इसके अलावा आपको और भी देश देखने को मिलेंगे। और इसी में जो Patriot surface to air missile defence system है उसको यहाँ पे TEST किया गया था, जिससे जो ड्रोन्स हैं और जो एयरक्राफ्ट हैं उनको यहाँ पे कॉम्बैट किया जा सके। और जब ये एक्सरसाइज कंडक्ट करी गई तब चाइना यहाँ पे जासूसी कर रहा था। चाइना ने अपने वॉरशिप को यहाँ पे भेज दिया था, जो एक्सरसाइज यहाँ पे हो रही है अमेरिका और Australia के बीच में, उसको देखने के लिए। तो ठीक है, मतलब एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज Australia और अमेरिका के बीच में हमको देखने को मिल रही है। देखो, सिर्फ यहाँ पे Australia और अमेरिका नहीं है, इसके अलावा बहुत सारे देश यहाँ पे पार्ट ले रहे हैं, जैसे कनाडा है, जापान है, न्यूजीलैंड है, ब्रिटेन, साउथ कोरिया। ये जो एक्सरसाइज है, चाइना जिस तरीके से यहाँ पे सब देशों को चैलेंज कर रहा है, तो सब देश मिलके जो है यहाँ पे इस एक्सरसाइज में जो है पार्ट ले रहे हैं। चाइना का रोल आपको ताइवान में ज़्यादा देखने को मिलेगा। ताइवान काफ़ी हद तक परेशान रहता है। फिलीपींस में आपको जो है काफ़ी प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। तो बेसिकली चाइना को काउंटर करने के लिए ये सब एक्सरसाइज जो है यहाँ पे कंडक्ट करी जा रही है। और देखो, ये कोई नॉर्मल एक्सरसाइज नहीं है। आप थोड़ा सा इमेजिन करके देखो, जिस एक्सरसाइज में करीब सत्रह हजार सैनिक पार्ट ले रहे हो तो वो एक्सरसाइज कितनी बड़ी होगी। इसके अलावा इंडिया, फ्रांस, जर्मनी, इंडोनेशिया, इनको भी जो है यहाँ पे इनवाइट किया गया है एज अ ऑब्जर्वर कंट्री। और ये जो Talisman Sabre 21 एक्सरसाइज है, हर दो साल में यहाँ पे कंडक्ट करी जाती है। तो ठीक है, मतलब चाइना को काउंटर करने के लिए सभी देश मिलकर यहाँ पे एक्सरसाइज कर रहे हैं। लेकिन ये डिफेंस सिस्टम की खासियत क्या है? ये डिफेंस सिस्टम आज के समय काफी न्यूज में है। जब भी हम किसी मिसाइल सिस्टम की बात करते हैं ना, तो प्राइमरली हमारे दिमाग में सबसे पहले एक नाम आता है एस फोर हंड्रेड, जो भारत यहाँ पे रशिया से खरीद रहा है। वैसे ही अमेरिका का M I M one zero four Patriot है। ये एक बहुत ही important surface to air missile system है। बेसिकली आज के समय अमेरिका की जो फोर्सेस हैं, इसके अलावा जो और भी अलाइड नेशन है, वो इसको यूज करते हैं। और दुनिया में जितने बेहतरीन सिस्टम है उनमें से ये एक है। मान लो कल को कोई भी देश यहाँ पे बैलिस्टिक मिसाइल फायर करता है तो बिल्कुल ये उसको शूट डाउन कर सकता है। इसके अलावा कोई क्रूज मिसाइल यहाँ पे फायर करता है तो उसको भी जो है यहाँ पे शूट डाउन किया जा सकता है। और यही नहीं, हम शिप्स को भी जो है यहाँ पे कॉम्बैट इससे कर सकते हैं। और इस मिसाइल सिस्टम को डेवलप किया है लॉकहीड मार्टिन ने। लॉकहीड मार्टिन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपनी है अमेरिका की। और ये जो पूरा सिस्टम है ना, ये एक ऑल वेदर मिसाइल सिस्टम है। कोई भी मौसम हो, किसी भी तरीके का यहाँ पे मौसम हो, बिल्कुल ये मिसाइल सिस्टम जो यहाँ पे वर्क करेगा। और आज के समय सिर्फ अमेरिका ही नहीं, Germany, Greece, Israel, Japan, Kuwait, Netherland, Saudi Arabia, Korea, Poland, Qatar, United Arab Emirates, Spain, Taiwan, ये सब देश जो है इसको यहाँ पे यूज करते हैं। प्राइमरली अगर हम सिर्फ यूएसए की बात करें तो यूएसए एक लार्जेस्ट मैन्युफैक्चरर है वेपन्स का। ये वेपन्स बनाते हैं और दुनिया भर में देशों को यहाँ पे सेल करते हैं। तो एट लास्ट जिस तरीके की एक्सरसाइज है, 17,000 सोल्जर जो है पार्ट ले रहे हैं इस एक्सरसाइज में, और ये जो Patriot Missile System इसको TEST किया गया है। चाइना पे कुछ इंपैक्ट पड़ेगा या नहीं, कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना। सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ये था इस वीडियो का। जय हिंद, जय भारत।